किसी God religion या फिर sacred चीज़ को disrespect करना या फिर insult करना कहलाता है blasphemy या फिर इशनिंदा blasphemy को ऐसे crime consider करके दुनिया के around 69 देशों में blasphemy prohibition laws है जितना जाहिल, गरीब और कभिलाई मानसिकता वाला देश होता है उतिनी कठोर सदा होती है blasphemy की वो country जहाँ पर blasphemy allowed है जहाँ इशनिंदा करना कोई crime नहीं है वो development nation से आज की date में जैसे France, Iceland, Norway, Finland, Canada, Switzerland अब उन country को देखते हैं जहाँ पर blasphemy laws बहुत seriously follow किये जाते है पाकिस्तान, Nigeria, Somalia, Afghanistan, Iran इन देशों के बारे मुझे बोलने की जरुएत भी नहीं है इनकी हालत का अंदाजा आप इनके नाम से लगा सकते हो अब हम पर है कि हमें Norway और New Zealand जैसे देशों में आता है या फिर Pakistan और Iran जैसे